हेलो एबरिवन आज की इस वीडियो में हम लोग physics के important objective को discuss करेंगे इससे पहले दो वीडियो अप्लोड हो चुके तो प्लीज आपसे request है कि उस वीडियो को भी चैनल पे जाके आप देख लिजेगा और कोशिच कीजेगा कि वीडियो को सुरू से अंत तक देखे तभी आपके field of intensity E यानि कि पी आधुर्ण वाला एक विद्यूत द्विधुरूब इत्वित्ता वाले विद्यूत्ये छेतर में रखा जाए तो उस पर लगने वाले टॉर्क होगा तो यह सब आपको मालूम होना चाहिए तो इसका first का correct answer जो होगा वो क्या हो जाएगा एज होगा इसका first का correct answer हो जाएगा ठीक है अब हम लोग second question पर चलते हैं तो second question देखें यहाँ पर क्या बोल रहा है कि the power of electric circuit is electric circuit का power कितना होता है यह question repeat भी हो चुगा पिछले बार साथ पिछले से पिछले वीडियो में यह question बताया गया था तो आप सबको इसका correct answer मालूम होना चाहिए लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर बता जाता हूँ कि विद्यूत परिपत की सक्ती होती है ठीक है तो second का correct answer होता है C यानि कि B square बट्टा R जो होगा इसका correct answer हो जाएगा ठीक है अब हम लोग third question पर चलते हैं तो third question देखें यहाँ पर क्या बोल रहा है कि dimensions of magnetic field is यानि कि चुमबक्य शे कितना minus two जो होगा इसका correct answer हो जाएगा ठीक है अब हम लोग next question पर चलते हैं तो next question देखें यहाँ पर क्या बोल रहा है कि Lange law is associated with यानि कि Lange का नियम संबंध है तो देखें यह भी question साथ repeat हुआ है तो fourth का correct answer क्या हो जाएगा energy जो होगा यानि कि उर्जा जो होगा इसका correct answer हो यानि कि LR परिपत की शक्ती गुणांक होता है तो 5 का correct answer हो जाएगा B यानि कि R बट्टा में root under R square plus omega square L square जान देखें कि यह W नहीं है इसको हम क्या बोलते हैं omega square बोलते है ठीक है और L square तो fifth का correct answer B जो होगा वो सही हो जाएगा अब हम लोग sixth question को देख लेते कि sixth question यहाँ प the time period of suspended magnetic needle becomes यानि कि जब चुमबक्य शेत्र की विमा को चोगुनी बढ़ा दिया जाता है ठीक है तो दो लटकती वी चुमबक्य शुई की आवर्तकाल होता है तो यहाँ पर option है double यानि कि दो गुना हो जाता है आधा हो जाता है एक चोथाई हो जाता है या फिर one-fourth list यानि एक चोथाई कम हो जाता है ठीक है तो यहाँ पर ध्यान दिजे कि six का जो correct answer जो हो जाएगा वो हो जाएगा a यानि कितना हो जाएगा double हो जाएगा इसका कहीं कहीं पर आपको half भी लिखा रहेगा लेकिन आप देख लिन option में क्या है लेकिन इसका जो correct answer हो वो double होगा अब हम हम लोग 7th question गोड़े सेवंध पर चलते हैं यहांपे 7th question देखें यहाँपै क्या बोला है कि the final image in astronomical telescopies यानि कि खागोलिय दूरदर्शक में अंतीम प्रतिबियम होता है देख़े यहांपे क्या ब transaction का बात हो रहए यहांपे ठीक है तो अंतीम प्रतिबियम क्या होता है what you la देखिए यहाँ पे क्या बोला है कि बीटा रेज आर्ड डिफलेक्टेड इन ठीक है यहाँ पे बीटा किरने विखशेपित होती है तो यहाँ पे देखिए ओप्शन क्या है देख लेते एक बार सब ओप्शन को कि ग्रेविटेशनल यानि कि गरुटवा कर्शन सेत्र में Only in magnetic field केवल चुमबक्य सेत्र में Only in electric field केवल विध्युत्य सेत्र में Both in magnetic and electric field यानि कि चुमबक्य और विध्युत्य सेत्र दोनों में ठीक है तो मैं आपको बता दू 8 का जो correct answer होगा वो क्या हो जाएगा D, यानि कि दोनों field में होता है magnetic field and electric field दोनों में होता है चुमबक्यों और विद्युत्य छेत्र दोनों में होता है ठीक है, तो 8 का correct answer क्या हो जाएगा, D हो जाएगा अब हम लोग 9th question पे चलते तो 9th question देखिए, यहाँ पे क्या बोला है modern physics का question है यह सब को मालूम होने चाहिए, तो 9 का correct answer क्या हो जाएगा D होगा, इसका correct answer हो जाएगा अब हम लोग 10th question पे चलते तो 10th question देखिए, यहाँ पे क्या बोला है कि the algebraic sum of all currents meeting at a point in an electric circuit is तो हम बोला है कि विद्युत्य परिफ़त के किसी बिंदू पर सभी धाराओं का बीजगनित्ती योग, तो क्या 0 होगा, infinite होगा या फिर positive होगा, या फिर negative होगा, ठीक है तो देखिए, 10 का जो correct answer जो होगा, वो क्या हो जाएगा A, यानि कितना हो जाएगा, शुन्य जो होगा, इसका correct answer हो जाएगा अब हम लोग 11th question पर चलते हैं, 11th question देख लेते हैं कि यहाँ पर क्या बोल रहा है, 11th question यहाँ पर बोल रहा है कि dimensions of electromotive force age, यानि कि विद्यूत वाहक बल की विमा है विद्यूत वाहक बल की विमा है, ठीक है तो यहाँ पर 11 का, जो correct answer जो होगा, वो हो जाएगा D, तो एक काम किजिए, यहाँ पर ML square तो सही है ML square, T की power minus 3 तो सही है, यहाँ पर I का power जो है, 1 second, यहाँ पर I का power minus 3 नहीं होगा क्या किजगा आप लोग इसको cut कर ली जाएगा I के power minus 3 को, यहाँ पर A का power जो है, minus 1 हो जाएगा, last में, ठीक है यानि कि ML square, T का power minus 3 और A का power minus 1, यह option number D में है ठीक है, तो जब आप इसको याद कीजएगा तो वहाँ पर देख लीजएगा, अच्छे से, 11 का correct answer क्या हो जाएगा, D हो जाएगा, but ML square T की power minus 3, और A का power कितना minus 1 हो जाएगा, तो अब हम लोग किस पर 12 पर चलते हैं, तो 12th question यहाँ पर देख लेते हैं, कि क्या बोल रहा है, कि 12th question बोल रहा है, कि ampere hour is unit of, यानि कि ampere घंटा का मात्रक है, तो देखिए, यह भी question यानि कि प्रतिक हाथ का मात्रक है, तो यह भी आप लोग को मालुम होना चाहिए, क्या हो जाएगा, 13 का correct answer, भी हो जाएगा, यानि कि ohm जो होता है, इसका correct answer हो जाता है, अब हम लोग 14th question पर चलते, तो 14th question यहाँ पर, देखिए, यहाँ पर क्या बोल रहा है, तो इसका तरंग धहर यह, ठीक है, तो आप देखिए, यहाँ पर 14 का जो correct answer जो होगा, वो होता है, यानि कितना घटता है, ठीक है, तो घटता है, यह बात ध्यान रखेगा आप लोग, 15th पर चलते हैं, हम लोग 15th question यहाँ पर क्या बोला है, या पर परिवर्तित, या पर इसमें से कोई नहीं, ठीक है, तो आपको मैं बता दू, 15 का correct answer हो जाएगा, यह, वो क्या होता है, बढ़ती है, ठीक है, यहाँ दिखिएगा, इसका measuring range पूछा, तो measuring range पूछा बढ़ जाता है, आप हम लोग 16th question पर चलते हैं, तो 16th question यहाँ पर क्या बोला है, कि SI unit of self inductances, किसका self inductance का SI unit पूछा, यानि कि swap product का SI मात्रक है, तो 16 का correct answer क्या हो जाएगा, यहाँ पर D, यानि कितना हो जाएगा, हेनरी जो होगा, इसका correct answer हो जाएगा, अब हम लोग 17th question पर चलते हैं, तो 17th question यहाँ पर क्या बोला है, कि hot wire emitter measures, यानि कि तब तो तार emitter मापता है, तो यहाँ पर आप लोगों को मालम हो जाएगा, 17 का correct answer क्या हो जाएगा, C, यानि कि RMS AC, मूल औसत वर्ग धाराज होगा, इसका correct answer हो जाएगा, अब हम लोग 18th question पर चलते हैं, तो 18th question number यहाँ पर क्या बोल रहा है, देख लेते हैं हम लोग, कि if N1 and N2 are numbers of primary and secondary coils of a step of transformers, then, यानि कि किसी उच्चाई transformer के primary और secondary में करमसा N2 और N1 लपेट हैं, लपेट हैं तब, यहाँ पर क्या होगा, तो 18 का correct answer क्या हो जाएगा, B जो होगा, यानि N2 greater than N1 जो होगा, इसका correct answer हो जाएगा, अब हम लोग 19th question पर चलते हैं, तो 19th question देखें, यहाँ पर क्या बोला है, कि electron volt is the measure of, तो यहाँ पर electron volt द्वारा मापा जाता है, तो 19 का correct answer क्या हो जाएगा, D, किसके लिए मापा जाता है, उर्जा हो जो होता है, इसका correct answer हो जाएगा, 19 का D, ध्यान रखेगा energy, अब हम लोग 20 question पर चलते हैं, तो 20th question नमर यहाँ पर देखें, क्या बोल रहा है, कि dynamo के काड़े का सिधान्त अधारित है, यानि कि the working of dynamo is best on the principle of, तो यहाँ पर option number देखें, धारा के, once again, heating effect of current, यानि धारा के उजमें, प्रभाव पर, electromagnetic induction विद्यूतित चुमबक्यों पर, magnetic induction प्रेडित चुमबक्यों पर, और D option बोले, electric induction यान कि प्रेडित विद्यूत पर, ठीक है, तो 20 का correct answer क्या हो जाएगा, भी हो जाएगा, यानि कि electromagnetic induction यान कि विद्यूति चुमबक्यों प्रेडित पर जोगा, इसका correct answer हो जाएगा, ठीक है, तो हम लोग मिलते हैं, फिर next वीडियो में, आपको क्या करना है, कि हर एक objective को अच्छे से ध्यान से पढ़ना, क्या है कि इसमें मैं, बीच-बीच में, काफी सारे बचे, compartment के question जो होते हैं, वो नहीं पढ़के जाते हैं, और वहाँ से भी, कई सारे objective पूछ देता है, भी Harvard, ठीक है, ता आप लोग को मैं उसको, उस objective को भी cover कर भाऊंगा, ठीक है, मैं कम-कम इसलिए question ले रहा हूँ, ताकि आप साथ के साथ, अभी आपके पास, दो से तीन दिन है, ता आप थुरा सा chemistry भी पढ़ लो, बायो भी पढ़ लो, यह नहीं कि आपका, फस्ट दिन एक्जाम फिजिक्स का, ता आप फिजिक्स ही पढ़ते रहो, ठीक है, एक ही दिन अब तो time है, तो ठीक है, तो आप लोग को क्या करना, इसके साथ subjective की भी तियारी करना, objective तो मेरे को मालू है, आप इतना कर लोगे, ता आप 35 आपके आजाएंगे, लेकिन subjective को भी याद करने की कोशिश करो, ठीक है, वैसे मैं कल से number of questions बढ़ा दूँगा, क्योंकि कल तो last exam है, तो मैं मैं आपके लो इसे उता हो, वैसे पहा है, तो आपके जो कि नएः आपके त रुछाएंगे, जाना है, तो कि